साथियो मैं आज देश के किसानों को बड़ी नम्रता पुर्वक अपनी बात बताना चाहता हूँ, संदेश देना चाहता हूँ, आप किसी भी तरह के ब्रह्मे मत पढ़िये, इन लोगों से देश के किसानों को सतर्क रहना बहुत जरूरी है, ऐसे लोगों से सावधान रहें, जिनोंने दसकों तक देश पर राज किया, और जो आज किसानों से जूठ बोल रहे हैं, वो लोग किसानों की रक्षा का डिंडोरा पिट रहे हैं, लेकिन दरसल वे किसानों को अनेक बंदनों में जकर कर रखना चाहते हैं, वो लोग बिचोलियों का साथ दे रहे हैं, वो लोग किसानों की कमाई को बीच में लूटने वालों का साथ दे रहे हैं, किसानों को अपनी उपच देश में कहीं पर भी किसी को भी बेचने की आजाजी देना बहुत आइतिहासिक कदम है, 21 सदी में भारत का किसान बंदनों में नहीं भारत का किसान खुल करके खेती करेगा जहां मन आएगा अपनी उपज बेजेगा जहां जादा पैसा मिलेगा वहां बेचेगा किसी बिचोलिये का महताज नहीं रहेगा और अपनी उपज अपनी आए भी बढ़ाएगा ये देश की जरुरत है और समय की मांग भी है